आज के व्लोग के शुरुआत होती है कुछ अंदे लोगों से ओ सोरी मैं खुद भी उसी केटेगरी में आता हूं तो मुझे यह नहीं बोलना चाहिए आज मैं पुराने चस्में के साथ ब्रेक अप जो करने वाला हूं ब्रेक अपटा चलने के बाद आसमान भी रोने लगा औ अब जो है कुछ थंडी हवा आरी और कुछ पारिश की बूंदे भी गिर रही है मैं अभी जो है जल्दी से गर जाना मुझे सही लगता है और अभी मैं आपको दिखाता हूं यह देखिए इनों ने अभी शाहिद प्रारंब किया है अपनी नई दुकान का कॉंग्रेच्च अगली वा रहेंगे आपके बाद समान नहीं करें लेकिन मौसम बहुत ही जादा खराब हो गया अगर ओमाइगोड मुझे स्कुटी चला समय व्लोग ने बनाना की है जब जागे थोड़ी ज़ए बर्सांत रुकिया और दूड वगेरा सब्जी वगेरा लेने में मारगेट आया और आज है दूसरा दिन हमारी इंग्लिश की क्लास से स्टार्ट होने वाला कैसे हो दोस्तों आप लोग आज मैं क्या कर रहा हूं एक दो दिन में मतलब दू तीन दिन का एक साथ व्लोग डाल रहा हूं मेरे पास बोड़ा भी समय का अभाव है इससी कारण से और आज जो है सावन का दूसरा सोंबार है मैं आयो हूं शिव जी का मंदिर यहां पर यहा इमोल सम बहुत जिसन सुछाना है लेकिन बःषाउंत नहीं ओर भी का नेर में अभी चोह है हमारे काओं में चुरू में बहुत ती शांदार रूप से बर्शान हुई है कुछ स्कूलों का उकास्ष भी आज बरसांत के कारण पानी जवांक के कारण लेकिन अमारे यहां न तो आज जो है इंदर देव जी ने हमारी बात सुनी और बहुत ज़्यादा बारिश हुई है इसी कारण आज हमारी सभी कोचिंग्स और स्कूल्स के अमारे कलेक्टर साथ ने छुट्टी कर दिया है आधेस जारी कर दिया है और बता रहे हैं कि स्कूल की तो लगबग 6 दिन के पुपे हां प्रक्टी होसकती है अच्छे तारीक तक होसकती है तो लेकिन अमारी जारी तिती लेगिन आज पूंडे सफील्ड Bridget पता ने क्यूं सद्दै आ कल और कल हमारी कोचिंग है इसके शुरुत होती है हमारी मीर्फ से टीचर से और बाहर का मुसम देखके तो कितना पॉजिटिव और मुलब ऐसे चांट सी एकदम मुलब शुकून वाला साउंड है यह इसको मुझे को डैग्राउंड मुजिक लगाने की जोरस में पड़ेगी इसना सुकून डायता है मैं हुलक्समिनाजी के मंदिर और यह है पार्क यहां पर है यह देख तो है दो अब जो है आन्धी आने वाली है आप उपर देख तो मौसम कौसी खराब हो रहा है कि मौसम बहुत ज़्यादा खराब हो गया कि अब आपको दिखाता हूं विकानेर का पूरा नजार मदब एक हाई लेवल पर पूरा विकानेर कैसे दिता है यह देखिए अभी यह जो नजारा है आपको लक्समिनाज जी मंदर से दिखेगा और यह देखिए बच्चे लोग स्केटिंग सीख रहे हैं वाँ जो मैंने देड़ साल पहले सीखने का ट्राय गयाता है अभी पढ़े हैं वह इसे घर पे दोस्तों यह सरफ नाम से लक्समिनाज जी का मंदिर है यहां पे सभी देखिए देवताओं के मंदिर है करणी जी का नागने चिमाता का बहरूं जी का गनेश ची का अलग सब का मंदिर है तो एक साथ कोई मंदिर जाना हो तो विकाने में सबसे बैस्ट जगे यह है और आज का विलोग जोए मैं यही मत करना किसी भी आल में तो आज से क्या दो साल पहले हमारे गाउं में एक बाइट पे दो जने आयते LED बल्ब लेकर उन्होंने क्या इस सरकार की योज़ना है या फिर ऐसे बोलते हैं कि यह फिर हमारी कंपनी का उफर है आपको तस तस रुपे बलब 20-20 रुपे 20-30 रुपे भी नहीं आते आपके लेकिन अब उन्होंने बहुत इस तरीके को इस कैम को हाई लेवल पे लेके चलेगे वह क्या करते हैं आपके पास आएंगे और गाउं में यह हमारे साथ हो रहा है मेरे पापा ने ले लिये थे बल्ब और अब किसी काम के नहीं है आपने अलमारी में अपने रहे आपको आदारकार्ट से अब दो आपको यहां सीचित करते हो कि यह इसा कुछ आए आधारकार्ट मांगे तो अब लोग इखटे करीए उन पर एक्शन लीजिएगा तब ही इसा कुछ वोदार हो सकता है आप अपनी सेफ्टी करोगे और सोचों कि दूसरा जाए भाड़ में तो इस चीज का सोलुशन नहीं होगा कल को को दूसरा स्कैम आपके लेवल का नहीं होगा आपको समझ नहीं है वह आपके साथ हो जाएगा तो बचाओ लोगों को और इस चीज का ध्यान रखना और अब लोग आते रह झाल